कुकू टीवी कोमल एक अच्छी चित्रकार भी है पती कमलेश का व्यापार आजकल घाटे में चल रहा है और वो इस नुकसान के लिए कोमल को जिम्मेदार ठहराता है कोमल तुम्हारे मन्हूस कडम जब से घर में पड़े हैं मेरा तो बंटाधार हो गया है अगर तुम मन्हूस नहीं हो तो कोई चमतकार दिखाओ अपने साई बाबा से कहो वो तुम्हारे पती के कारुबार को दिन दुनार रात चौगना कर दे हम साई बाबा से प्रातना करेंगे मैं एक नई मीटिंग के लिए जा रहा हूँ अगर आज सफलता नहीं मिली तो तुम्हें घर से निकाल दूँगा समझ लो ये तुम्हारे साई बाबा की परिक्षा है कमलिश चला जाता है कोमल साई बाबा का चित्र बनाती हुई उनका भजन गाती है और प्राधना करती है समय कब निकल जाता है पता ही नहीं चलता कोमल की सास घुस्से से लाल पिनी होकर वहां आती है और कोमल ने जो साई बाबा का चित्र बनाया है उस पर पानी डाल देती है कोमल अपनी सास के इस वहवार से हैरान होती है माजी आपने ऐसा क्यों किया? तुम और तुम्हारे साई बाबा इसी लायक है आप मेरे साई बाबा का अपमान कर रही है तुम भी तो मेरे बेटे का जीवन बर्बाद कर रही हो उसने अभी मुझे से फोन पर कहा है कि कोमल को घर से निकाल दो क्या? हाँ, उसकी आज की मीटिंग भी और सफर रही चल निकल जा इस घर से माजी मेरी बात तो सुनिये सास कोमल की एक बात नहीं सुनती और उसे धक्का दे कर घर से बाहर निकाल देती है और साई का वो चित्र जिस पर उसमें पानी डाला था उसे भी बाहर फेक देती है मेरे घर में अब तुम्हारी और साई बाबा दोनों की जगे नहीं है सास कोमल को घर से निकाल कर दर्वाजा बंद कर देती है कोमल साई बाबा का चित्र अपनी सीने से लगा कर रोती हुई वहां से जाती है और मन ही मन साई बाबा से प्रार्थ ना करती है साई बाबा अब आप ही मेरा सहारा हो मेरे पती और सास्ते आपका आपमान किया है मुझे हिम्मत दीजे कि मैं आपकी भक्ती करते हुए जीवन से संघर्ष करूँ और कुछ बन कर दिखाऊँ कोमल भावुक होकर अपनी धुन में साई भजन गाते हुई चली जाती है कमलिश अपनी घर आता है और कोमल को वहां ना पाकर खुश होता है आपने अच्छा किया मा जो उस मन्हुस को घर से निकाल दिया हाँ बहु का मन्हुस साया घर से निकल गया है अब देखना तुम्हारे दिन बदल जाएंगे कोमल से मैंने शादी इसलिए की थी कि ससुराल से कुछ मदद मिल जाएगी हाँ बेटा जो हुआ उसे जाने दो और कल से अपने नए जीवन की शुरुआत करो मा कल से हम एक नया कारोबार शुरू करने जा रहे हैं मुझे अपना आशिरवाद दो मा बेटा मेरा आशिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है नया दिम कोमल की जिंदगी में नई शुरुआत लेकर आता है वो एक किराय का घर लेकर अकेली रहने लगती है और चित्रकारी को जीवन का लक्ष बना कर वो साई बाबा का एक आकरशक चित्र बनाती है कोमल को मनूस कहने वाले कमलीश के घर बैंक का नोटिस आता है जो उसके लिए सबसे बड़ी मुसीबत है कमलीश अपनी मा के साथ इसी विश्वय पर चर्चा करता है मा ये बैंक का नोटिस है इसमें क्या लिखा है हमने कारोबार के लिए अपना घर गिरवी रखकर बैंक से जो नोन लिया था उसे चुका नहीं पाए इसलिए वो हमारा घर हमसे चीन लेंगे मतलब हम सडक पर आ जाएंगे हमारे पास तो किराय के घर के लिए भी पैसे नहीं है कमलेश और उसकी मा अभी भी कोमल को बुरा भला कहना नहीं छोड़ते वो दोनों जी भर के कोमल को कोसते हैं कोमल साइबाबा की जीवन लीला के सभी चित्र बनाती है तबी उसे लंडन में एक अंतराष्ट्य चित्रकारी प्रत्योगिता की जानकारी मिलती है कोमल उस प्रत्योगिता में हिस्सा लेती है और साइबाबा की चित्रा वहां भीचती है साइबाबा की कृपा चमतकार बन कर कोमल का साथ देती है और कोमल उस प्रतियोगिता में पहला स्थान प्रात्त करती है कोमल को इनाम के तौर पर पाच करोर रुपे मिलते हैं कोमल इस इनाम को पाकर साही बाबा की मूर्ति के सामने उनको धन्यवाद कहती है साही बाबा आपके लेला अपरम पार है मैंने आपके आश्रवात से प्रतियोगिता जीत ली है ये सब आपका चमतकार है साही बाबा आपकी जै हो कोमल अंतराश्ट्य प्रतियोगिता जीतने के बाद एक मशूर चित्रकार बन जाती है बड़े बड़े शेहरों में उसकी चित्रों की प्रदशनी लगती है वो अपने चित्रों के साथ साही बाबा के चमतकार और उनकी लीला का प्रचार प्रसार करती है कोमल को अब शोहरत के साथ दौलत भी मिलने लगती है कमलिश अपनी मा के साथ घर से बेघर होकर दर दर की ठोकर खा रहा है दोनों फटे कपड़े और भूग से बेहाल एक वड़ा पाउ के धेले पर आते हैं भाईया दो वड़ा पाउ दे ना बेटा हमारे पास वड़ा पाउ के लिए पैसे नहीं है दुकानदार कमलिश को वड़ा पाउ देता है और कमलिश एक वड़ा पाउ अपनी मा को दे कर खुद भिखाने लगता है कोमल अब शहर की मशूर चित्रकार बन जाती है वो अपने नए बंगले में रहने लगती है कमल अब भी साइं भजन गाते हुए साइं के चित्र बनाती है आज भी वो साइं बाबा का खुबसुरत चित्र बना रही है तभी उसे किसी फकीर की आवाज सुनाई देती है जो हार्मोनियम के साथ साइं भजन गा रहा है वो फकीर कोमल के बंगले तक आ जाता है और आवास लगाता है साई के नाम पर कुछ भिक्षा दे दो कोमल तुरन दर्वाजा खोलती है और सामने देखकर चौक जाती है कमलेश और उसकी माँ साई भजन गाते हुए भीख मांग रहे हैं कोमल भावुख हो जाती है हमने साई बाबा और तुम्हारा बहुत अपमान किया है कोमल हाँ बहुख हमें सजा मिलनी ही चाहिए अब हम साई के नाम पर भिक्षा मांग कर ही अपना जीवन गुजारेंगे तुमसे एक विंती है अगर हो सको तो मुझे माफ कर देना कोमल भावुख हो कर अपने पती और सास को माफ कर देती है और सम्मान के साथ अपने घर में लेकर आती है कमलेश और उसकी माँ अब साई के परमभक्त बन जाते हैं कोमल इस चमतकार के लिए अपने साई बाबा को फिर से धन्यवाद कहती है